आज हमारे साथ बहुत ही सिनियर और जानमाने डॉक्टर डॉक्टर स्नीहा मजमूदार है जो अभी एम्दाबाद यूनित के प्रेसिडेंट है तबी से वह अचे माइक के साथ जुड़े हो रहे है और प्रेक्षित मुदा आज का टॉपिक बहुत ही एक्साइटिंग है क्योंकि हम फिमेल को ये प्रॉब्लेम डे टुडे फेस करनी पड़ती है या प्रिविएस जनरेशन में या हमारे बच्चों में हम देखते हैं देट सब्सक्राइब करते हैं तो उसके लिए मैं मैं को इन्वाइट करती हूं और आज हमें बहुत सरे इंफोमेशन लेक्टेस मिलने वाली है कि जो हम रोज देखते हैं यूटूब पर उससे कुछ अलग है कैसे हुम्मेपितिक इसमें हेल्प करते हैं तो मैं प्लीज वेलकॉम थैंक्यू सो मच राजलविन बहुत ही अच्छा टॉपिक आपने चुना है मैंनोपॉस क्यांकि इसके बारे में लेडिस को बहुत सारी गलत फेमिया भी होती है कि जैसे कभी-कभी दो मैने भी पीरियोड नहीं आते तो लेडिस आके बोलते हैं कि आरे मेरा मैंनोपॉस पर मैंनोपॉस की जो वॉल्डवाइड जो एज है वो 50 एर्स की है लेकिन हमारे इंडिया में उसकी 47 के असपास एज गिनी जाते है अच्छी 45 के बाद मैनोपॉस कभी भी आ सकता है तो मैनोपॉसल एज के पहले जो होता है जिसमें इरेगुलर पीरियोर्स या फिर दूसरे ज जब इरेगुलर पीरियोर्स शुरू हो जाता है मारे पीरियोर्स डेले होना शुरू हो जाता है तब फीमेल्स को ये प्राब्लम शुरू हो जाता है कि ऐसा क्यों होने लगा क्या क्या होने लगा और ये डॉक्तर के पास चले जाते हैं गवरा के मुझे ये क्या हो रहा है तो उनको समझना चाहिए कि यह पैरी मेनोपॉसल फेज है उसके बाद सायर दो तीन साल में आप मैनोपॉस की और जा रहे हो अच्छा तो वह फेज होता है प्रीवेस के जिसको हम मैनेज कर सकते अच्छे से और पीछे जो एक्चिल मैनोपॉस चुरू होता है तब हम उसका प बहुत सारे ओनवरोल चेंजिस दो और होते हैं तो यह सब प्राब्लम के वजह से अंलोग का ऐसा लगता है कि यह क्या शरी में हो रहा है लिकिन वह लोग मैनोपॉस की तरफ जा रहे है तो वह लोग को यदि हम वह वह देजने में बिलता है और हम उनको बरबर अच्छे से समझा सकता है कि आप परी मेनोपॉस ने हो अभी आप मेनोपॉस की वर जा रहे हो तो वह बहुत अच्छी तरह से उसके लिए प्रिपेर भी हो जाएंगे कि मेनोपॉस में अभी आप देखो इसके अधिया लक्षन देखें तो इसमे सबसे इंपर्टन है होट वहाट प्लॉष इस इतने सारे भीनों को होता है वह शुरू होता है फेस से अपर चेस से और फिर बॉरे बॉरी में होता है और वह यह ज़ादा हूता है तो अग्दम ड् उन लोग के पर्बेल्जास्ट के प्रोजिश्टरॉन थे उनके बहुत होते हैं वो कभी-कभी उनका रिलेशन्शिप के लिए यह भी वो लोग तेयार नहीं होता हैं यह सबी प्रब्लम्स बहुत होता है तो इसके विज़े से उसको बहुत सारा एक एक डिप्रेशन सा लगता है यह लोग ऐसे बोलते कि मेरे प्रियोड से पहले मोड सुंगते पर एक्चल इसा नहीं भी हो सकता है ना कभी-कभी हमें वह आप जैसे बोल रहे हैं की चेक्ट करना पड़ता कि एक्चुल पैरी मैनोपोल नहीं जा रहा है ना अवरी तैम इस नौ रिलेटेड वी प्यॉर मैं और मैं कभी-कभी ऐसे पेशन्स ना जैसे पिरियोड डिले करने के लिए या पिरियोड में कुछ दिकते कुछ बहुत होर्मान थेरापी लेते और करते तो पुरा उनका साइकल पिच्चर भी नहीं क्लियर होता वो लोग ऐसे ही मानते कि हां मेरा तैसे रेगिलर है लिए हम प्रोग पाम से या लेकिन उसे क्या होता है कि उसकी बहुत सारी सारी ऐफच्ट है जिए उसमें ब्रेस्ट कैंसर के चांसे बढ़ जाता है एंडव में योलिजा का सब शेंदर का जो लियर होता है उसके कैंसर के ऐसे बढ़ लूब размा झटम कि का ज 1964 अए होते यह कशलिंग से यदि हम मैनेज कर सकते हैं और यदि हम उनको होर्मोरा थेरापिय की जगा होमियोपति के ट्रीपमेंट दे सकते हैं अमयोपतिक क्षितमेंट वह अथली अमारी मैडिसिंज मोविंग होऊ है तो फीमेल्स और मेल्स सब्सक्राइब अबर ऊपर उसका अभी अचॉछ हे विर और सभी एज ग्रूप में उसका प्रूविंग है सब emission को है और मनूपास मेडिसिंज हैं तो उसमें वो जो मेडिसिन से वह बहुत अच्छी तरह से ब्यूटिफली काम करती है उसके मूद स्विंग्स को भी टिक करती है राइनस अफ हो जाए ना साथ साथ में एरेग्रोड पुरियर्स का भी वह इसमें केर हो जाता है तो तो अरे पीजिकल से इंकम्स तो कवर करती है हूं अच्छे से ततमीं साइकोलोजिकल भी आपने बताए जैसे यूमन पर प्रूविंग वह तो जैसे मैंटल पर इफेक्ट तो आप थोड़ा और बता जानता है और उसके साथ फिजिशन कोई बात करता है और उसके सब प्रॉब्लेम जानता है वह ही उसके लिए सबसे बड़े आप करने वाला कोई चाहिए तो वो उसका जो अंदर का जो भी उसके मन में चल रहा है, जो भी डाउट सल रहा है, क्योंकि बहुत सारे प्रोब्रम्स के वज़े से उसको यह भी लगता है, कि मेरे हस्बंड मुझे शायद निकला करेंगे यह फिर वो कुछ को एक अलूफ मेस की दुनिया में चली जाती है, वो मैसूस करती है कि मैं अटेली पढ़ गई हूं मेरे साथ को बात नहीं करेगा, मुझे ऐसा सब कुछ हो रहा है, यह सब अन्यूसल है, तो वो सब पेशंट सब आते हैं, तब उसके साथ जिस तरह से बात क करती है कि फिजिकल सिंटम्स कहने आते हैं पेशंट पर साथ में साइकोलोजीकल भी बहुत अच्छे हो जाते है, जो अनौइंग लिए पूरा वी जाता है, और यदि उसके हस्बं को बुलाते हैं उसके साथ है, जब मिन स्ट्रय जेते हैं तब उसके हस्बं को बाहर बेठ कि आप उनको यह समझो कि उनको यह जो सिम्टम्स हो रहे है वो स्वभविक है और हर एक लेड़ी को इसके से पचार होना ही पड़ता है अच्छे होमेधिक तो पूरा मतलब पूरा ट्रिक्मेंट करता है ऐसा नहीं कि दवाई लिख दी हॉर्मन धहरा पे लिख दी यह लिख और काम खतम ऐसा नहीं नहीं यह बिलकुल होमियोपती में नहीं नहीं बोल सकते पर जैसे डॉक्तर एक पूरा सरकल कंप्लिक करते और पूरी तरह से जैसे कभी-कभी छोटे लड़किया आती है तो उनको भी प्री मेंस्टूल जो प्रॉब्लम्स होता है उसका इरिटाबि सब्सक्राइब करते हैं तो आम उनको भी समझा सकते है कि यह जो प्रॉब्लम है या फीज़ोजिकल प्रॉब्लम है आप इसको बैर करें उसको उसको सपोर्ट दे यह बहुत ही जरूरी है क्योंकि ऐसा सही बात है बिलकुल क्यूंकि कांसिलिंग डॉक्तर इक बहुत अच् सब्सक्राइब करते हैं जैसे कि पेशन्ट आके मेरे पास केस आये थे मैंने आते ही रहते हैं मैंने पॉस्टे प्रॉब्लम केको लेकिन वो जो लेडी एक बार आय थी तो उसको इतना और फ्लॉशिस हो रहे थे कि वो गोल रहे थी कि मुझे घर में कोई भी अच्छा नही तो प्योलतों कि अजसलेतरा हैं मैं सर्फ एक फुल करके मैं गर बैठों और मैं बस सिर्फ एक सामने ही पुरा दिन बैठी रोम मैं कुछ क्राम करना नहीं चाहते ज coisas क क्या हो गया है को उसको होई ग्या कि अट कॉ मुझे उसको समझ आता है कि मुझे एक्यों हो रहा है किसी डाप्टर के पास इतना टाइम ने होता है अगर आप जाते हो तो दो दवाई लिख देते हो और पर अच्छे होमें पर पूरा समझाते हो उनको सैटिस्फेक्शन होता है और अधा प्रॉब्लम वही पर कतब सुनकि हर एक पेशन को हग प्रॉब्लम जानने का इसा नहीं कि आपको यह है और अभी तो पेशन्स जो है वह सब गूगल के युग के पेशन्स है तो सब गूगल में सब पढ़के आते हैं पिर भी उनको उसना रूटकोस बतानी होता है जो मेडिकल बूक्स ने लिखावा है यह बिल्कुल सही बता है मैंने बिल्कुल पिंपॉइंट जो है कि देखने और प्रोड्ब्लम करते है बन Schedule आट में करके होते हैं कि प्रोड्बर प्रोंड में जो आपैपना देखने आपकर इस का सकते हैं यह दो जाना है मुझे कि ऐसे स longo सुर्चाजन की काम्छिए होने वच्जोरcorn होते है प्यार मेंशन्स हता है ज़ते हॉत राँ और शच्छी में सबसे पहली बात कि में की लेक्ड प्लिषयम हो जाते हैं और वह स्किंध के अर्पनक आपको समझाव कि ऐसके उनका कल्शियum काम होता जाता है वो क्या करता है अपना शरीर अपने बोन से कल्शियum ले लेता है और को कल्शियum की जैसे वो जो बोन से वो अंदर से खोक्ले होते जाता है जैसे कि आप कोई पेड को अदे लग गई हो आपको पेड बाहर तो एक जम ठीक ठाक दीखा का लेकिन थोड़ा भी उसको कोई तच करेगा तो पूरा वो गिर जाएगा जैसा ही हमारे केल्शियम ना होने की वज़े से या कम होने की वज़े से फीमेल्स में ये प्रोब्लेम बहुत ज्यादा होता है और मेंली हिप बोन फ्रेक्चर बहुत ही कॉमनली देखने को मिलता है और मेरा तो ये सबसे पहला सजेशन होता है मैनोपाजल एज में कि उनको केल्शियम का बहुत ख्याल रखना चाहिए एक फोटी की एज के बाद केल्शियम अपने डायट में से लेना चाहिए और यदि डायट में से सफिशंट नहीं है तो लोग सप्लिमेंट भी कर सकते है बहुत एक मैं रुखना चाहूंगी कि बहुत सही बोला कि 60 के बाद केल्शियम ऐसा नहीं है जैसे हम बोल दल कुछ ही जो धरम करने कर ऐसा बताऊं कि जैसे हम कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे ओम्योपती के देश्ट के वीडियो यह देख रहे हैं उनको मालूम होगा कि ओम्योपती में ट्रायोज भी बहुत अच्छे होते हैं जैसे सल्फर कलकरिया और लाइकोपोडियम का ट्रायो है या फिर उसके साथ हम लोग जो है वह ऐसे चीली पेशेंट होता है लेकिन अने के बाद वह हॉत हो जाता है तो इसना अन्मीक रेक्शन चेंज हो गया तो हम लोग सूच सकते हैं कि अभी एक इस्रॉट जा रहे है उसको तल्फर के जरूवत है उसको लाइक अच्छिस के जरूवत है उसको समझ के कत जरूब मुजूबर के लिए के अपने लाइफ में अबने के लिए तो सेतिया युश्क के दो जो घ्राइशन दरूप्र शाम में लेकिIf आम बहने डहे इसकते हैं तो सेप्या रहे होग को युश्स पैषिय ऑंग्ल्स एंप्लिश्फ्र कbucks पिर्ट्स था जो होता है ऐ Васकी कि कुछंगरें क प्रच यह हमें इस था रगधासे कर दो कम आपन आपर बहुदे बहुदे हैं मुझे सब लुच फैनई मिले क्राइवार रहा है कि हाँ फैनल नहीं चाहिए तो तो इस थार से जो लाकेशिस परिशन हो कि उसमें हम लोग बहुत सारी मेंटल और फिजिकल सिंटम्स के उपर हम लोग मैडिसिन दे सकते हैं वो भी हम स्नेक तो इस से पर बहुत तो बहुत सारी अलग चीजें वहां जिस सरह से जिसको देख के हम अद्यूर अलग चीजें ओम्यों जिस सरा है पुरा रेपटराइज करके हमें मेडिसिन देनी हैं तो कि होमियोपती जो है वो होलिस्टिक सायन्स है वो इंडिविजुलिस्टिक या फिर फ्रेग्मेंटरी अप्रोच उसका बिल्कुल ही नहीं है मैंने बेल्कुल सही बता कि अगर आप एक सिंकम देखके सिर्फ दे दिया या किसी एक तीन दवाई चूज करके रखिये कि बिचाये जो भी पेशन रहे हम दे तो वो कभी काम नहीं करें फिर ऐसा होगा कि दवाई काम नहीं करें ऐसा नहीं है यहां पर मैं बोलना चाहूंगी कि किसी भी स्टूड़न्स को किसी को भी कोई भी डाउट है और कुछ भी पूछना इसके रिलेटेड़ कमेंट बॉक्स में लिख सकते तो मैं शॉरली इसके रिपलाई करेंगे और हम इसके बार में डिटेल जान सकेंगे तो एक में एड दना चाहती थी कि मैनो पॉजल एज में यदि कोई भी लेडी आती है तो हम उसको डायेट भी बहुत अच्छा लेने के लिए बोलता है क्योंकि अक्सल लेडी अपना कुद का डायेट लेने में लेने के लिए वो लोग फोड़ा पीछे हटता है अपको घर मे हाई कलिशम डायेट देख तो अगे रभी खाऊ हाँ कलिशम के लिए जो भी परता है अभी तो आपको गूगल पर से सब सोर्से सुन जाएंगे क्या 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 तो सब आ जाएगा तो यह तो बिलकुल प्री एड्राइस रहेगी डायेट की कि मैंने बता है पूरा होलिस्ट सब्सक्राइब करना जाता है तो हमें बोल रहे हैं कि ऑस्टेपोरोसिस ऑस्टेपैनिक में आप नहीं जाओगे क्योंकि हमारे श्वरेशम का एप्सॉप्शन है वही 30-35 के बाद उसका एप्सॉप्शन रेट ही कम होता जाता है अच्छो हमें का इंटेक वैसे करना इसलिए मैं बोल रही हूं कि यह मैंनोपॉजल में उनको अस्टेपोरोसिस का प्रॉबलम ना हो सई है वहारे होमेपथी में बहुत अच्छे कैलिशन सप्लिमेंट है अच्छे लोग वह भी ले सकते हैं और पासका अथ आपने आपको भी होमेपथी क्ड़्टर के पास जा सब्सक्राइज में जो भी पेशन आता है उसकी मैंटल और फिजिकल सिंटम्स और उसका पुरा कॉंस्यूटिशन मैच करके हम देते हैं कि आपने देखा होगा कि कभी-कभी पहले जो पेशन होते हैं उसका थर्मिक रियक्शन मेनोपॉजल एज के पहले बहुत ही ठंड मैस जो दोनों थर्मिक रियक्शन वाले पेशन्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टन जी होते हैं तो होमेधिक स्टूरंस के लिए ये टीप्स है कि ये कुछ पीन पॉइंट ड्रॉग्स है पर ये दवाई आपको ऐसे ही बीना होमेधिक डॉक्टर के एडवाइस नहीं लेने जो मैडम ने बता है कि पूरा थर्मिक रियक्शन बदलता है पूरी हिस्ट्री लेते है पर वी हव गूड बूड मैडिसेंस अभी और भी मैं बताएंगे हमाई दीटेल उसके बारे में पर मेडिसेंस जो मैनोपॉसल ये पेरी मैनोपॉसल है तो उसमें क्या कोई टेस्ट या करवाने जरूरी है बिल्कुल जरूरी है यदि तैरी मेनोपॉसल में कोई भी भूमन होती ही रेगुलाटी शुरू ही अभी और वह मेनोपॉस के वर जा रहे है तो हम हमें कन्फॉर्म करने के लिए एक इसका हॉर्मोन ऐसे हम करवा सकते हैं इसमें से चैलाइस ट्रश्चंट को भी कमी होती है तो यूजरी पेशंस बोलते हैं मेरे हाथ बहुत दुखते हैं पेर बॉत दुखते हैं या सब पेशंस की फर्याद होती है लेकिन उसके साथ यदि हम लोग वो केलिशं का भी एक देस्ट कर रहा सकते हैं उसकी मोण डेंसीटी कैसी है ओव चाकि हम उसको प्रॉपरली एडवाइस पर शक करना है और क्या नहीं डाइस पर चेछ करना है तो उसको हम बोल सकते हैं कि प्रॉपर एकसरई और करिम इंटक ही बहुत इंपोर्ट था और गाइनिक चेकप के अशा को जरुरी होता है। जिसकी वजयाना में भी आपको बता सकता है लिए अब अच्छे से बिल्कुल जरूरी है कि आज के जमाने में अगर हमें प्रॉपर ट्रीटमेंट करनी है क्योंकि पेशन जब बता दैता है ऐसे प्लियर कोई पिच्चर नहीं होता डियसिस का पर हमें चाहिए और लेप्टेस और वह सब तो बल्कुल जरूरी हो गया है आज की लाइफस्टाइल की हिसाब से तो अगर हम वह करवाते में बताया कि आप करवा और तो पर टू पॉइंट होती है और आपका पूरा क्योर होने की या डिजिस कंडिशन स्टॉप होने की या कॉंप्लिकेशन को रिवर्स कर करने का पूरा पूरा चांसिस है तो में अच्छी तरह से पेशन को समझा है तो वह समझ में आता है कि यह नॉर्मल कंडिशन है फिजिलोजिकल कंडिशन है और इसे मुझे एक्सर्ट की करना है हां नहीं तो काफी लोग यह मनला बागे पीछे की दवाईया चलो हुमेपेटिक नहीं चल रही है कि साइकोलोजिकल दवाई का सहारा लेके भी फिर लाइफलोंग वही लेनी पड़ती है तो मेरे पूरी अगर कॉंप्लिकेशन की गिफ्ट नहीं चाहिए तो हुमेपेटि मिलता है जब पेशन्ट के साथ पेशन्ट पेशन्ट स्काफ साइब कोbasisop बड़ा प्रोग्लेबोस ड्राइन आप ऒबैंस के साथ हैं प्रोबलंस के साथ आस्टि बए खिरगों शाख परोसिस के रिया पिर या ऐा फिर कंशन डेशन के भी बहुत सारे जओंट का प्रोब्लम Stickles के भी शुंज का आप मतिशम के साहं प्रोबलम के साथ जब पिशंट आते हैं तो हम उसकी बहुत दीटेल हिस्ट्री लेते हैं और सभी सिंटम्स का ओंसेट है उसका ड्यूरेशन है उसके साथ साथ में होने वाले दूसरे सिंटम्स है वो कब ज्यादा होता है कब कम होता है अग्रविशन अमिलरेशन वो सब टाइम ले के हम सब सिंटम्स की टोटालिटी बना के उसके उपर सिंटम्स करने के बाद वो मेडिसिन पेशन को देते हैं तो उससे हमें बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है जिसने होमेपती में कॉंसिटिशनल मेडिसिन तो मैं समझ नहीं कि यूजली पेशन्स जो आता है हमारे पास तो बहुत सारे सिंटम्स के और बहुत सारे डॉक्तर के पास जाके फिर होमेपती डॉक्तर के पास आते हैं अच्छा और और वी एक कॉंप्लेक्स पिक्चर लेकर आते हैं तो हमें उस पर दूदना पड़ता है कि यह जो सिंटम्स है यह सही में मेनोपास के रिलेटर है सही में या पिर वो कुछ द्रुग यह उसके भी सिंटम्स है कोई ड्रॉक्स इंड्यूस है तो वह भी हमें चेक करके एलिमिनेट करके प्रिक्चर निकाल के हमें काम करना तो यह तो बिल्कुल सही बताए मैंने क्यूंकि हम लोग कभी कभी स्कीप हो जाते है पता नहीं चलता जो पेशन बताते और हम मान लेत पर ऐसा नहीं है मैं वह भी चेक करना पता है कि पेशन्ट भूं के आया होता है कि अभी पेशन्ट आया था वो उसको कुछ लंग्स के रिलेक्टर कोई प्रॉब्लम था लेकिन इसका कुछ स्टिरोड रगा था और मेरे पास आया तो मुझे बता रहा था कि मुझे बहुत ह आपके मैडिसिन के साथ-साथ यह सिम्टम्स अपको हो रहा है तो आपको चेक करना पड़ता है कि भी हाम मैडिसिन जो क्या ले रहा है है उसकी क्या साइड एफेक्ट और यह पेशन्ट के सच्छ मुच यह सिम्टम्स है अपने पुद के हैं वो ऐल्लमिनेट करके हम लोग अगे बढ़ता है और पेशन्ट को भी अच्छी तरह से समझाते हैं कि आपके मैडिसिन अभी चालो है तो आपको यह सब हो रहा है और होगा अच्छा तो भी नॉलेज होना और बहुत हो जाता है कि यह मेडिसिन सही में जो पेशन्ट ले रहा है उसी की साइड एफेक्ट ह जाता है यह तो ड्रॉट पिक्चर क्लियर हो जाता है हमारे अभी एक मैंडोपाजल एज में एक मैलेडी आई थी लेकिन उसको बहुत सारा डिप्रेशन था तो जैसे आपने बताया को साइक को साइक्यार्ट्रिस्ट की पास सुषू साइक्ट्रिक मेडिसिन सब रही थी त तो मैंने सोचा यह आपको परकिंस नहीं यह आपको जो ट्रैमर्स हो रहा है चोटे बहुत यह कुछ भी हो रहा है उसके लिए हमने उसके टेस्ट होगर है करवा है लेकिन वह मालूम पड़ा कि यह कि थोड़ी जो भी साइड एफेक्ट होती है उसके वजह से हैं तो पेशन को यह बहुत रिलीव देता है समझाने मलब ऐसे हो में पर अगर आप किसी की दवाई करते हो या किसी की दवाई का साइड इपेक्ट को डाइग्मिज करते हो और उसको उसकी है बिट से भी जरूरी जरूरत है तो हम देते ही ऐसा कोई मेडिसिन को अपर नहीं पर जैसे मैं ने बताया कि आप डाइग्मिज करो प्रॉपर और वो डिजीज है या सेकिंडरी सिंटम से भी तो वह करते हो तक भी यो आर ग्रेट डॉक्टर मैं कुछ तीप्स जैसे आपका एक्स्पिरियंस वा मां पडेकिन असे के साथ जो प्रिवीलीग सिंटमस था अच्छ आरा तो सारही है तो शोपल से सिंटमस था फाह, फरी परकफूरानेश को ह्षश, दिश्यज़े था, लिर जल्यक्या Chandlaा, फ्रेलीम सींटमसी था माना बहुत देर से नींद आते थी और सुभा में फिर ले टूपती थी तो उसकी बज़े सभी उसका पुरा साइकल अब बिस्टर बहुत सारे सिंटम्स के साथ-साथ रिवेलिंग और प्रॉमिनेंट ली दिखने वाला एक जो सिंटम्स था वो सैड्मेस था अच्छा तो या प्रैक्टिशनर को यह एक्समपल दीजे कि सैटनस अपने अप्जव भी कैसे यह एक नया पॉइंट कि पॉइंट एक पॉइंट था प्रॉम्हे पर शूद भी अच्छा रखता है तो कैसे मतलब कुछ आपके अप्ज़े को देख के समाइल करते हैं हाँ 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 तो वह ऐसा बोले थी कि और मैं किसी के साथ मेरी बात भी जल्दी शायर नहीं करते हैं तो यह सब जो उसके सिंटम्स है उसका जो सिग्रेटिवनेस था उसका उसका वांटेट तो बी अलोन तो यह सब जो प्रॉब्लम से और वह एसा लग भी रहा रहा मानना उसके फेस के जो मायूसी चाही हुई थी तो हम देख सकते हैं तो वह बाद रिजन देखो किसी के गर में कुछ प्रॉब्लम हो गया हो सही में ऐसा कोई तो वह व्यक्ति आता है तो उसके चेहरे पर से हमने मालूम पड़ जाता है कि उसके गर में कुछ हुआ है और वह मायूस है और वह कांजियंट परियर होता है लेकिन ये पेशन्ट जभी भी आये तब उसके चेहरे पर एक मायूसी देखे मैंने उसको एक बार पूछा भी सही तब मैंने उसको नेट्रम्यूर दिया लेकिन दूसरी बार जेब पेशन्ट है उसने बोला कि मुझे थोड़ा फाइदा लग र जौन तो उसको जो सेडने की है कि मुझे समझ में रहा है कि मैं अतनी अज्यार हुए है कि मिना येये मनो पॉजल परी हैं या यह क्या है मैं रहीम्सेटने उसको इस अइसको और विदा ड़ी कि तो ऑफ् 높़ आएंड ड़ HER experiment बलेंसे देएख्य तब मेरें उसके दुन आइ क्यांकि यांकि जो नेट्रमीर है वो इतना चीली नहीं है वो पुड़ा हओ पेशंट रहा है अज़ो बहुत हो लोग देखते हैं किसी और जा रहे हैं और जो अगर आपने पूरी टोटालिटी के साथ एक दवाई सिलेक किये तो उसकी फॉल-फ मैडिसीन देखनी चाहिए और पेशंट का स्टेट है और इसनी अगर श्री पाइस्टिंशन वह बताओंगी कि आपको रह्मेडी रिलेशंशिप जनना बहुत ही इंपोर्टन आज कल हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग रह्मेडी रिलेशंशिप के बारे में इतना गौर महीं करते हैं अब लोग जो भी मैडिसीन प्रिजंट पर्स है आपको वह कंसिडर करके उसके अनुसार जो भी मैजम साते हैं यदि आप मैजमेडिक ब्लॉक रिमूर नहीं करेंगे तो डेफिनेटली टोटल क्यार नहीं होगा फिर बाद में वापस अच्छा लगेगा वापस रिलेप्स होगा अच्छा लेगा क्या रिलेप्स होगा बहुत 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 प्यारी रियल नाइफ एक्जमपल से समझाई हैं और यह बहुत ही टिप्स यूस्फूल है और इसके अलावा भी जो कमेंट बॉक्स में हम आपसे लेके आएंगे क्वेरिश मैं शौर राजल मैं थांकियो थांकियो सो मच मैं